Welcome student, assistant operator का अभी जस्ट एग्ज़ाम चल रहा है और जिसमें से पुलिस अधिनियम 1861 से पाँच से छः प्रश्न बन जा रहे हैं और कहीं कहीं कोई कोई शिफ्ट में सात से आठ भी प्रश्न बन रहे हैं। तो इसलिए पुलिस अधिनियम 1861 आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है और यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं फिर भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि उसमें भी पेपर में बनेंगे, ये स्वाभाविक है। तो पुलिस अधिनियम 1861 पूरी वीडियो कंप्लीट ये अगर आप देख लेंगे और नोट डाउन कर लेंगे तो एक भी प्रश्न पुलिस अधिनियम से नहीं छूटेगा। लेकिन चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इस वीडियो के पीछे मैंने मेहनत करके अभी जस्ट कहाँ कहाँ से क्या क्या करके इस कंटेंट को तैयार कर रहा हूँ ये मुझे खुद पता है दोस्त। तो अगर मेहनत अच्छी लगती है तो बस आपको चैनल सब्सक्राइब करके अपने मित्र तक शेयर ज़रूर करना है। तो चलिए हम पुलिस अधिनियम 1861 एक वीडियो में पूरी मैराथन कम समय में कंप्लीट करेंगे। देखिए, आपको पता है कि पुलिस अधिनियम 1861 से जितने भी प्रश्न छप रहे हैं पेपर में वो केवल धारा से संबंधित छप रहे हैं। तो बस आपको धारा पुलिस अधिनियम 1861 का तैयार करना है और उसमें कुछ नहीं है। तो पहले पुलिस अधिनियम धारा एक, धारा एक में क्या है, निर्वाचन खंड है। और धारा एक के काम में या एक के एक में क्या है, तो जिले की मजिस्ट्रेट की परिभाषा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और धारा एक के दो में क्या है, तो मजिस्ट्रेट की परिभाषा। धारा एक के एक में तो जिले के मजिस्ट्रेट की है और धारा एक के दो में केवल मजिस्ट्रेट की है। और धारा एक के तीन में क्या है, पुलिस शब्द की परिभाषा। और धारा एक के चार में क्या है, साधारण पुलिस जिला का परिभाषा, ठीक है। साधारण पुलिस जो होते हैं जिले में उनकी परिभाषा दिया गया धारा एक के चार में। धारा एक के पाँच में अगर हम बात करें तो जिला अधीक्षक और जिला पुलिस अधीक्षक की परिभाषा। धारा एक के छः में बात करें तो संपत्ति का परिभाषा। और धारा एक के सात में अगर हम बात करें तो नागरिक उड्डयन कार्मिक की परिभाषा उत्तर प्रदेश अधिनियम तैंतीस दो हज़ार एक द्वारा अंतःस्थापित, ठीक है। और धारा एक का आठ की बात करें तो व्यक्ति की परिभाषा। धारा एक की नौ बात करें तो मांस शब्द की परिभाषा। और धारा एक के दस की बात करें तो ढोर की परिभाषा, ठीक है। ये सभी पॉइंट को याद रखना है। धारा एक की ग्यारह की बात करें तो पुलिस बल के अधीनस्थ पंक्तियों के प्रति निर्देश का अर्थ की परिभाषा। और धारा अब हम पढ़ेंगे दो। देखिए सभी को नोट कर लेना है, मात्र पाँच से दस या पंद्रह मिनट की वीडियो बनेगी। इसे अगर आप कंप्लीट कर ले हैं तो आपको छः से सात प्रश्न एक ही वीडियो में मिल जा रहे हैं, तो इससे अच्छा आपको कुछ नहीं है दोस्त, क्योंकि समय कम है, आपको रटना तो पड़ेगा ही।
धारा दो का अगर हम कंप्लीट करें तो बल का गठन होता है, धारा दो में बल का गठन। और धारा दो के काम में अगर बात करें तो नागरिक उड्डयन कार्मिक पुलिस बल होगा और उत्तर प्रदेश अधिनियम तैंतीस दो हज़ार एक द्वारा अंतःस्थापित, ये भी आपको याद रखना है। देखिए धारा एक के साथ और धारा दो के काम में आपको कंफ्यूजन नहीं करना है, क्योंकि नागरिक उड्डयन कार्मिक पुलिस यहाँ पे देखिए पुलिस बल होगा, लेकिन यहाँ पे पुलिस बल नहीं दिया गया, इसलिए बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। धारा तीन में बात करें तो राज्य सरकार में अधीक्षण का निहित होगा, ठीक है। धारा चार की अगर हम बात करें तो पुलिस महानिदेशक एवं पुलिस महानिरीक्षक आदि होंगे, ठीक है, की परिभाषा है। और धारा पाँच की बात करें तो पुलिस महानिदेशक एवं महानिरीक्षक की शक्तियाँ के बारे में परिभाषित किया गया है। धारा छः के बारे में बात करें तो धारा छः निरस्त कर दिया गया है, इसलिए इसमें कुछ भी नहीं है। आपसे पूछा जा सकता है कौन सा धारा निरस्त किया गया है, तो धारा छः। धारा सात की बात करें तो अवर अधिकारियों की नियुक्ति और पदोन्नति के लिए धारा सात है। धारा आठ की बात करें तो पुलिस अधिकारियों को प्रमाण पत्र। धारा आठ के का की बात करें तो नागरिक उड्डयन कर्मियों को प्रमाण पत्र। धारा नौ की बात करें तो पुलिस अधिकारी बिना इजाज़त या दो मास की सूचना का पदत्याग नहीं कर सकेंगे, ये धारा नौ में कहा गया है। दोस्त इसमें मेहनत दिख रही है तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और जो कंटेंट आपके प्रश्न में जो छप रहे हैं आप बताइएगा, उसी को मैं जल्द से जल्द आपके सामने लेकर आऊँगा, जिससे आपको समस्या ना हो। धारा दस की बात करें तो पुलिस अधिकारी अन्य नियोजन में नहीं लगेंगे, ये धारा दस में कहा गया है। आपसे एक बात और बता दूं दोस्त, अगर यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो यूपी पुलिस के लिए मैंने रामबाण कंटेंट तैयार किया है, जो कि चालू होगा आठ आठ फरवरी से। वो सभी क्लास हैं तो इग्नोर नहीं करना है। चैनल पे नए हैं तो इसीलिए मैं कहता हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धारा ग्यारह की अगर अब हम बात करते हैं तो धारा ग्यारह भी क्या कर दिया गया, निरस्त कर दिया गया है। धारा बारह की बात करें तो पुलिस महानिदेशक एवं महानिरीक्षक के नियम बनाने की शक्ति है। और धारा तेरह की अगर हम बात करें तो व्यक्तिगत व्यक्तिगत खर्चे पर नियोजित अतिरिक्त पुलिस अधिकारी हो सकते हैं, धारा तेरह में कहा गया है। धारा चौदह में बात करें तो रेल और अन्य कर्मों के आसपास अतिरिक्त बल की नियुक्ति। धारा पंद्रह की बात करें तो विक्षुब्ध और संकटपूर्ण जिलों में अतिरिक्त पुलिस बल को रखना। और धारा पंद्रह के काम में अगर हम बात करें तो निवासियों या भूमि में हितबद्ध व्यक्तियों को दुराचरण से पीड़ितों को प्रतिकर अधिनिर्णित करना, ठीक है, पीड़ितों की मतलब सहायता करना, धारा पंद्रह के काम में कहा गया। धारा अगर हम सोलह की बात करते हैं तो धारा तेरह, चौदह, पंद्रह और पंद्रह के का के अधीन संदेह धनों की वसूली और वसूली होने पर उनका व्यय, ठीक है, धारा सोलह में कहा गया है।
और धारा सत्रह की बात करें तो विशेष पुलिस अधिकारी की जो बात की गई है धारा सत्रह में, और धारा अट्ठारह में विशेष पुलिस अधिकारियों की नियुक्ति की बात कही गई है। धारा उन्नीस की बात करें तो विशेष पुलिस अधिकारी के रूप में सेवा करने से इनकार, ठीक है, ये भी आपको धारा उन्नीस में बहुत इंपॉर्टेंट है, एक एक प्रश्न बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। और विशेष पुलिस अधिकारी द्वारा प्रयोग किया जाने वाला प्राधिकार धारा बीस में कहा गया है। धारा इक्कीस में ग्राम पुलिस अधिकारी का वर्णन है। धारा अगर 22 की बात करें तो धारा 22 में पुलिस अधिकार सदैव कर्तव्य रूढ़ रहेंगे और जिले के किसी भी भाग में नियोजित किए जा सकेंगे, धारा 22 में कहा गया है, ठीक है। अगर धारा 23 की अगर हम बात करें तो पुलिस अधिकारियों का कर्तव्य, कर्तव्य के बारे में कहाँ बताया गया, धारा 23 में। धारा 24 में बात करें तो पुलिस अधिकारी इतला इत्यादि कर सकेंगे। धारा 25 में बात करें तो पुलिस अधिकारी बिना दावे वाली संपत्ति को अपने भार साधन में ले सकेंगे और इसके व्ययन की बात मजिस्ट्रेट के आदेश के अधीन होंगे, ठीक है। जैसे कोई अगर संपत्ति मिली है तो उसे तो अपने अधीन में लेंगे, लेकिन ये बात कहाँ रखेंगे, पूरी निर्णय जो करेगा मजिस्ट्रेट करेगा, ये धारा 25 में कहा गया है। धारा 26 की बात करें तो मजिस्ट्रेट संपत्ति को निरुद्ध कर सकेगा और उद्घोषणा भी निकाल सकेगा, किसमें कहा गया, धारा 26 में। धारा 27 की बात करें तो यदि कोई दावेदार उपसंजात नहीं होता है तो संपत्ति का अधिग्रहण, मतलब धारा 27 का मतलब अगर कोई उस धन को लेने के लिए जो मिला और कोई तैयार नहीं है तो उस संपत्ति को अधिग्रहण कर लिया जाएगा, धारा 27 में कहा गया है। धारा 28 की अगर हम बात करें तो पुलिस अधिकारी ना रहने पर प्रमाण पत्र, पुलिस अधिकारी ना रहने पर प्रमाण पत्र इत्यादि की परिधान करने से इनकार करने वाला व्यक्ति। धारा 29 की बात करें तो कर्तव्य इत्यादि की उपेक्षा के लिए सस्तियाँ, ये आपको याद रखना है। धारा 30 की बात करें तो लोक जमाव और जुलूसों का विनिमयन और उसके लिए अनुज्ञप्ति देना किसमें है, धारा 30 में, बहुत इंपॉर्टेंट है, धारा 30 भी ध्यान रखना है। धारा 30 का का अगर हम देखें तो अनुज्ञप्ति के शर्तों का अतिक्रमण करने वाले जमाव और जुलूसों के संबंध में शक्तियाँ। धारा 31 की बात करें तो पुलिस लोक सड़कों इत्यादि पर व्यवस्था बनाए रखेगी। धारा 32 की बात करें तो ठीक पूर्ववर्ती तीन धाराओं के अधीन निकाले गए आदेशों की अवज्ञा के लिए शक्ति सस्ती, ठीक है। धारा 32 की बात करें दोस्तों, यहाँ पे धारा 32 की बात करें तो सामूहिक ड्रिल एवं सामूहिक प्रशिक्षण की, सामूहिक ड्रिल और सामूहिक प्रशिक्षण को निषिद्ध करने की शक्ति किसमें है, धारा 32 में। तो इन सभी पॉइंट को याद रख लेना है दोस्त।
आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ, UP police, UPSI, SSC GD, MTS, railway, अन्य कोई भी अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके अंदर की जीके का डर खत्म हो जाएगा। इसमें वही प्रश्न रखे गए हैं जो हर पेपर में पूछे गए हैं और टॉपिक वाइज कवर किए गए हैं। इसमें इतिहास, अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और नीचे देखेंगे जीव विज्ञान, संविधान, भूगोल, स्टैटिक जीके के साथ दो सौ अठासी पेज में इस ई बुक को तैयार किया गया है।
और इस ई बुक को आप देख सकते हैं कि किस तरह, जैसे यहाँ पे आप इतिहास देखिए किस तरह वन लाइनर के रूप में एक एक की पॉइंट को रखा गया है जो आपके लिए रामबाण साबित होगा और इमेज और कलरफुल के साथ इस ई बुक को तैयार किया गया है, जिससे आपके अंदर पढ़ने की रुचि हो। और पढ़ने के बाद मैं ये दावे के साथ कहता हूँ आपके अंदर का पूरे का पूरा जो डर है जीके का वो खत्म हो जाएगा और ये आपके लिए यह ई बुक रामबाण साबित होगी। अगर आप इस ई बुक को परचेज करना चाहते हैं, अपने अंदर के जीके का डर भगाना चाहते हैं, तो इस ई बुक को अभी मात्र थर्टी नाइन रुपये में परचेज कर सकते हैं। इस ई बुक को परचेज करने के लिए आपको ये नीचे में आपको यूपीआई आईडी दिया गया है Pooja B C I T zero पाँच at the rate okay S B I. इस पर आप थर्टी नाइन रुपये पे करके आपको इस नंबर पर स्क्रीन शॉट सेंड करना है, यहाँ पे आपको ई बुक सेंड कर दी जाएगी। अगर आपको नहीं पता है ई बुक हमें कैसे परचेज करनी है तो इस इस नंबर पर आपको व्हाट्सएप मैसेज करना है, यहाँ आपको पूरी जानकारी दे दी जाएगी।
अब हम धारा तैंतीस की बात करते हैं तो धारा तैंतीस में जिला के मजिस्ट्रेट के नियंत्रण की व्यावृत्ति, ठीक है। और धारा चौंतीस की बात करें तो सड़कों पर कतिपय अपराधों के लिए दंड इत्यादि। धारा चौंतीस की का की बात करें तो धारा बत्तीस या चौंतीस के अधीन अपराधों का प्रशमन दिया गया है। बत्तीस और चौंतीस को जो उसके खिलाफ काम करेगा उसका अपराध के बारे में चौंतीस के काम में वर्णन किया गया, इसके कहने का मतलब। धारा पैंतीस का मतलब अधिकारिता का इसमें वर्णन है। और धारा छत्तीस, धारा छत्तीस में अन्य विधि के अधीन अभियोजित करने की शक्ति प्रभावित नहीं होगी। धारा सैंतीस की बात करें तो मजिस्ट्रेट द्वारा अधोर अधिरोपित सस्तियां और जुर्मानों की वसूली। दोस्त मैं जो बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल गलती नहीं करना है, देख लेना। अगर ये वीडियो देख के जा रहे हैं तो आपका आठ से नौ प्रश्न इसी वीडियो से आपको मिलने वाले हैं। धारा उनतालीस से इकतालीस जो क्या कर दिया गया उसे निरस्त कर दिया गया है। धारा बयालीस की बात करें तो कार्रवाइयों के लिए परिसीमा। धारा तैंतालीस की बात करें तो यह अभिवचन की कार्य वारंट के अधीन किया गया है। धारा चौवालीस के बा-, बात करें तो पुलिस अधिकारी क्या रखेंगे, एक डायरी रखेंगे। पैंतालीस की बात करें तो राज्य सरकार विवरणियों का प्रारूप विहित कर सकेगी। धारा छियालीस की बात करें तो अधिनियम को परिधि, ठीक है, किसमें कहा गया, धारा छियालीस में। धारा सैंतालीस की बात करें तो पुलिस को जिला अधीक्षक के ग्राम पुलिस पर प्राधिकार होगा, ठीक है। तो ये जितने भी प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से इस सारणी को याद रखना अति आवश्यक है, इसे जरूर याद कर लीजिएगा। अगर इसे याद कर लेना है तो सौ प्रतिशत आपका है कि पूरा पूरा मैंने कंप्लीट करवा दिया है। और यूपी पुलिस की अगर आप तैयारी करें तो बिल्कुल भी इस क्लास को इग्नोर नहीं करना है। और अभी अगर असिस्टेंट ऑपरेटर को अगर आप पेपर देने जा रहे हैं तो इसे आपको बार बार दो से तीन बार वीडियो को देखना है और इसे तैयार कर लेना है। तो दोस्त ये अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और मित्र तक जरूर शेयर करना। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।